जो कोई करे सो स्वार्थी, अरस परस गुण देत। बिन किए करे सो सूरमा, परमारथ के हेत। नमस्कार दोस्तों तो आज मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ, एक कंजूस सेठ की। और रही इस दोहे की बात तो इसका मतलब मैं कहानी के अंत में बता दूँगी। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक नगर के एक बहुत बड़े सेठ का आज देहांत हो गया। उसका एक बेटा था जो सोचने लगा, कौन आएगा मेरे पिताजी की मिट्टी में? जीवन भर तो इन्होंने ना कोई पुण्य, कोई दान धर्म नहीं किया, बस पैसे के पीछे भागते रहे। सब लोग कहते, ये तो कंजूसों के भी कंजूस हैं। फिर कौन इनकी अंतिम यात्रा में शामिल होगा? खैर, जैसा तैसा कर। रिश्तेदार कुछ मित्र मिट्टी में शामिल हुए, पर वहाँ भी वही बात। सब एक दूसरे से कहने लगे, बड़ा ही कंजूस शख्स था, कभी किसी की मदद नहीं की। हर वक्त बस पैसा पैसा। यहाँ तक कि घर वालों रिश्तेदारों तक से भी यह एक एक पाई पाई का हिसाब ले लेता था। कभी कॉलोनी में किसी कार्यक्रम में एक रुपया नहीं दिया, हर वक्त बस ताने दिए। खुद से कर लिया करो, आज देखो दो चार लोग बस इसकी मिट्टी पर आए हैं। बहुत देर मिट्टी को रोकने के बाद कंजूस सेठ के बेटे से किसी ने कहा, अब बेटा कोई नहीं आएगा, इन्हें कोई पसंद नहीं करता था। एक नंबर की कंजूस जो थे, कौन आएगा इनकी मिट्टी पर? अब शमशान ले जाने की तैयारी करो। बेटे ने भी हामी भर दी। शरीर को लोग उठाने लगे, पर अचानक उनकी नज़र सामने आती हुई भीड़ पर पड़ी। कोई अंधा, कोई लंगड़ा, हज़ारों की संख्या में महिलाएँ, बुज़ुर्ग बच्चे सामने से आने लगे और उस कंजूस सेठ के शरीर के पास बैठकर फूट फूट कर रोने लगे। ये कहकर, मालिक, अब हमारा क्या होगा? आप ही तो हमारे माई बाप थे, कैसे होगा अब? सारे बच्चों ने उसे कंजूस सेठ के पैर पकड़ लिए और बिलख बिलख कर रोने लगे। सेठ के बच्चे से रहा नहीं गया तो वो पूछ बैठा कि कौन है आप सब और क्यों रो रही हैं? पास में खड़े कंजूस सेठ के मुनीम ने कहा, ये है तुम्हारी पिता की कमाई कंजूसियत। ये लोग देख रहे हो, कोई अंधा, कोई अपाहिज, लड़कियाँ, महिलाएँ, बच्चे, तुम्हारे पिता ने ये कमाया है सारी उम्र। तुम जिसे कंजूस कहते हो, ये रिश्तेदार, पड़ोसी, मित्र जिसे महाकंजूस कहते हैं, इन झुग्गी झोपड़ी वालों से पूछो, ये बताएँगे ये कितने दानी थे, कितने वृद्धाश्रम, कितने स्कूल, कितनी लड़कियों की शादी, कितनों को भोजन, कितनों को नया जीवन आपके इसी कंजूस बाप ने दिया है। आज ये भीड़ देख रहे हो ना, ये दिल से आई है, तुम्हारे रिश्तेदार और दोस्तों की तरह नहीं कि रस्में निभाने के लिए आ गए।
फिर उसके बेटे ने पूछा कि पिताजी ने मुझे ये सब क्यों नहीं बताया? क्यों हमें एक एक पैसे के लिए तरसाते रहे? क्यों कॉलोनी में किसी भी कार्यक्रम में एक भी मदद नहीं की? तो मुनीम ने कहा, तुम्हारे पिताजी चाहते थे कि तुम पैसे की कीमत समझो, अपनी खुद की कमाई से सारा बोझ उठाओ, तभी तुम्हें लगे कि हाँ पैसा कहाँ खर्च करना चाहिए और क्यों। फिर मुनीम ने यह भी कहा, ये कॉलोनी वाले, ये मित्र, रिश्तेदार कभी स्विमिंग पूल के लिए, कभी शराब शबाब के लिए, अपना अपना नाम ऊंचा करवाने के लिए, कभी मंदिरों में अपना नाम लिखवाने के लिए चंदा मांगते थे। पूछो इन सबसे कि कभी वो आए हैं कि सेठ जी किसी बच्ची की शादी, पढ़ाई, भोजन, अंधे की आंख, अपाहिजों की साइकिल, किसी गरीब की छत, इनके लिए कभी नहीं आए। ये तो आए बस खुद को दूसरों से ऊंचा दिखाने के लिए, मौज मस्ती में पैसा उड़ाने के लिए। आज ये भीड़ देख रहे हो बेटा, ये दिल से रो रही है, क्योंकि इन्होंने वो इंसान खोया है जो कई बार खुद भूखा रहकर इनको खाना खिलाया करता था। न जाने कितनी सारी बेटियों की शादी करवाई, कितने बच्चों का भविष्य बनाया, पर हाँ, तुम्हारे कॉलोनी वाले की किसी भी फालतू फरमाइश में इन्होंने साथ नहीं दिया। मगर तुम तो समझते हो कि ये कंजूस हैं, तो सच है, इन्होंने कभी किसी गरीब को छोटा महसूस नहीं होने दिया, उनकी इज्जत रखी। ये कंजूसियत ही है। आज हजारों की आंखें रो रही हैं। इन चंद लोगों से तुम समझ रहे हो कि तुम्हारे पिता कंजूस हैं, तो तुम अभागे हो। बेटे ने तुरंत अपने पिता के पैर पकड़ लिए और पहली बार दिल से रोकर कहने लगा, बाबूजी आप सच में बहुत कंजूस थे। आपने अपने सारे नेक काम कभी किसी से नहीं बांटे। आप बहुत कंजूस थे। किसी महान आदमी ने कहा है, नेकी कर और दरिया में डाल। नेक काम ऐसा होना चाहिए कि एक हाथ से करें तो दूसरे हाथ को पता ना चले। तो इस कहानी के माध्यम से आपको संत कबीर के उस दोहे का अर्थ भी समझ में आ गया होगा। धन्यवाद, नमस्कार।